नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ दही मेथी की सब्जी। ये रोटी पराठे चावल के साथ बहुत बढ़िया लगती है। आपने मेथी बेसन की सब्जी तो खाई होगी, पर ये दही मेथी की सब्जी ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, काफ़ी टेस्टी लगती है। उसके लिए आपको चाहिए सबसे पहले ओखली, और इसके अंदर हम डालेंगे लहसुन। तो यहाँ पर ना छः से सात लहसुन की कलियाँ छील कर डालें, तीन से चार हरी मिर्ची काट कर, एक चौथाई चम्मच जीरा, इसी के साथ ना स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इसे हमें कूटना है। अब देखिए, अगर आपके पास ये ओखली नहीं है तो आप मिक्सर जार में भी इसे दरदरा पीस सकते हैं, पर पूरा पेस्ट नहीं बनाइएगा, दरदरा ही पीसना है। पर इस तरह से अगर ओखली है तो ज़रूर इस, इसका इस्तेमाल कीजिए, काफ़ी बढ़िया लगता है, इससे इसका स्वाद काफ़ी अच्छा आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे दरदरा कूट लिया है और देखिए बस इसी तरह से होना चाहिए दरदरा। उसके बाद अब चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैंने गैस को ऑन कर लिया, कढ़ाई रख दी और इसमें मैंने डाल दिया एक बड़ा चम्मच तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो इसके अंदर मैंने डाल दिया सबसे पहले एक चौथाई चम्मच राई और इसी के साथ एक चौथाई चम्मच जीरा, और जो हमने ये दरदरा सभी चीज़ें कूट के रखी थी ना वो इसके अंदर डाल दे और इसे लगभग एक से दो मिनट तक आपको अच्छे से भूनना है ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे भून लिया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे एक कप ताज़ी मेथी, पानी से अच्छे से वॉश कर ली है, साफ़ कर ली है, ये डाल देंगे। थोड़े से धनिया के पत्ते डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करते हुए इसे हम दो से तीन मिनट तक भूनेंगे। मेथी को अच्छे से भूनना है आपको। तो यहाँ पर इस तरह से लगातार चलाते जाए और लगभग इसे दो से तीन मिनट तक मेथी को अच्छे से भूनें। सच बता रही ये दही मेथी की सब्ज़ी इतनी बढ़िया लगती है, खाकर आपको बहुत मज़ा आ जाएगा। तो यहाँ पर दो से तीन मिनट हो गए हैं, मेथी देखिए अच्छे से भुन गई है। तो इसके अंदर हम नमक डाल देंगे। पहले भी हमने नमक डाला था इसलिए अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। फिर भी नमक और मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे मेथी के अंदर इसे। उसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे सिर्फ तीन चम्मच बेसन। जो खाने वाला चम्मच होता है ना, उससे तीन चम्मच बेसन डालें और इसके ऊपर आपको वही चम्मच से चार चम्मच पानी इस तरह से छिड़क लेना है। चार चम्मच जितना ही, ज़्यादा नहीं। और इसे आपको मिक्स नहीं करना है, ढककर धीमी आंच पर तीन से चार मिनट के लिए पकाना है। जैसे ही तीन से चार मिनट हो जाए ढक्कन को हटा ले। अच्छे से मेथी के अंदर बेसन को आप मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरह से अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। उसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे एक कप दही। ये घर की जमाई हुई दही है, ताज़ी। आप चाहे तो मार्केट की भी ले सकते हैं, जो आप पसंद करते हैं, घर पर जमाते तो घर की लीजिएगा। मैंने यहाँ पर घर की ली है। एक कप दही डालने के बाद अच्छे से इसे मिलाते जाना है। यहाँ पर आप देखिए, अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद इसे ढककर धीमी आंच पर तीन से चार मिनट के लिए और पकाएँगे। तो यहाँ पर लगभग तीन से चार मिनट हो गए हैं और ये बढ़िया सी dahi methi ki sabji बनकर तैयार है। गर्मा गर्म फटाफट इसे खा लीजिए। रोटी के साथ या पराठों के साथ या चावल के साथ या बाजरे की आटे की रोटी के साथ या चावल के आटे की रोटी के साथ। बहुत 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 ही टेस्टी लगती है, साथ ही साथ हेल्दी भी है। तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.